हेलो एवरीवन, मैं सनी गोस्वामी स्वागत करता हूं आपका pinnacle में। तो भाई लोग कैसे हैं? आशा है आप सब सही होंगे। तो जो लोग आ चुके हैं भैया वो हेलो हाय कर लेते हैं, उसके बाद में हम सेशन को स्टार्ट करेंगे। तो जो लोग आ चुके हैं वो बिल्कुल हेलो हाय करें, आप कैसे हैं? बिल्कुल दिनेश कुमार जी आ चुके हैं, तो प्रणाम गुरुजी, बिल्कुल। तो आप कैसे हैं दिनेश जी, बिल्कुल बताएं और फिर हम सेशन को स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले सभी लिंक को शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे आ जाएं। I hope सभी के पास नोटिफिकेशन चला गया होगा। तो भैया नौ बज चुकी है और नौ बजे हम आ जाते हैं। तो बिल्कुल जो लोग आ चुके हैं भैया वो आ ही जाएं, तो फिर हम सेशन को स्टार्ट करेंगे। खटाखट आ जाएं, लिंक को शेयर कर दें। बिल्कुल। तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, सारे बच्चे आ जाते हैं क्योंकि नौ बजे शायद उनकी आदत नहीं। आज मकर संक्रांति भी है और काफ़ी ठंड है, तो सभी को सबसे पहले मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामना शुभकामनाएं। तुषार जी आ चुके हैं बिल्कुल। तो जो लोग आ चुके हैं भैया वो एक बार हेलो हाय कर लो ताकि आ, मुझे पता लगे कि सभी बच्चे आ चुके हैं। उसके बाद में आप कैसे हैं, नमस्ते, हेलो। उसके बाद में मकर संक्रांति की सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो हम सेशन को स्टार्ट करते हैं कि भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा प्रथम डाकघर कहां पर स्थापित किया गया था। दोस्तों इसका आंसर करें। आंसर हमें ऐसे करना है कि 19 का ए, 19 का बी, 19 का सी या 19 का डी। तो इसी टाइप से हमें आंसर करना है। तो इसका क्वेश्चन पहला जो होता है कि भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा प्रथम डाकघर कहाँ पर स्थापित किया गया था। ऑप्शन है कलकत्ता, हैदराबाद, मद्रास या बॉम्बे। तो इसका आंसर करें। आंसर क्या होगा? खटाखट आंसर आने चाहिए और सटीक आने चाहिए, सही आने चाहिए बिल्कुल। आज तिल्ली गुड़ के जो लड्डू होते हैं वो आप सभी ने खाए होंगे, तो उसकी एनर्जी बताएं। तो इसका आंसर करें भैया, आंसर क्या होगा? बिल्कुल मैं थोड़े से कमेंट ले लेता हूँ। तो तुषार बिल्लोरे जी नमस्ते, शंकर भूरिया जी गुड इवनिंग सर, बिल्कुल गुड इवनिंग। संजय चावड़ा जी, गजराम यादव जी, अजय नम्रता, दीपिका उइके जी, बिल्कुल आप सब आशा है सभी सही होंगे। तो पतंग की डोर को काटें और इसका आंसर दें। आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं भैया। दीपिका उइके जी का आंसर आ चुका है, गजराम यादव जी का भी आंसर आ चुका है। तो भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा जो प्रथम डाकघर खोला गया था वो खोला गया था दोस्तों कलकत्ता में। और अगर हम कलकत्ता की बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है? ये तो हो, ये होता है पश्चिम बंगाल में। और अगर हम इसकी बात करें कि इसे कब खोला गया था तो इसे सत्रह सौ चौहत्तर में खोला गया था। जी हाँ दोस्तों, इसे खोलने वाले थे वारेन हेस्टिंग, जो कि प्रथम डाकघर था, कलकत्ता में स्थित है। और कलकत्ता कहाँ पर स्थित है? पश्चिम बंगाल में स्थित है। और सत्रह सौ चौहत्तर में इसे शुरू किया गया था। तो इसे याद रखें। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है अगला जो क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? मतलब कि भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब से की गई थी? तो 1942, 1919, 1945 या 1930। तो भैया इसका आंसर करें। आंसर दिनेश कुमार जी बिल्कुल आंसर करते रहें। आंसर क्या होगा? आंसर करना आपका जन्मसिद्ध अधिकार होता है, आंसर करते रहें। आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल जिन लोगों का आंसर कोलकाता है, आशीष लोवंशी जी भी आ गए हैं, तो बिल्कुल उनका आंसर भी आ चुका है। इनका इसका आंसर करें, 16 का आंसर क्या होगा कि भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कहाँ कब की गई थी? दोस्तों 1942 में की गई थी क्या, 1919 में, 1945 में या 1930 में? हीरालाल जी बिल्कुल नमस्कार। मकर संक्रांति की सभी को शुभकामनाएं, आप सभी अच्छे होंगे। आंसर बिल्कुल प्यारे से आने लगे हैं। तो दीपिका उइके जी का आंसर आ चुका है, प्रभा दुबे जी का भी आंसर आ चुका है, शंकर भूरिया जी का, तुषार बिल्लोरे जी का, गजराम यादव जी का, संजय चावला जी का, तुषार बिल्लोरे जी का, बिल्कुल। तो इसका आंसर क्या होता है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब की गई थी दोस्तों? तो की गई थी 1942 में, क्योंकि हम काफ़ी परेशान हो चुके थे और फिर फाइनल डिसीजन करने वाले थे कि भैया अब भारत छोड़ दो। तो 1942 तक हमारा जो धैर्य था वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका था कि अब इन्हें हटाना है। तो 1942 तो भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई थी। फिर 1947 में हम आज़ाद हुए, 1950 में हमने संविधान का निर्माण, 1950 में हमने संविधान लागू किया और फिर आज से अभी तक हम बिल्कुल स्वतंत्र रूप से हैं। तो स्वतंत्र रूप से कमेंट करते रहें। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए समस्त हरे पौधे द्वारा अवशोषित सौर विकिरण का प्रतिशत लगभग कितना होता है? क्वेश्चन सीधा ये पूछ रहा है कि जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है उसमें संपूर्ण जो पौधे होते हैं, हरे पौधे या जो भी पौधे या पेड़ पौधे होते हैं, वो कितना अवशोषित कर पाते हैं विकिरण का। तो दोस्तों इसका आंसर करें, आंसर करना है 25 का ऐसे ए बी सी डी, बिल्कुल ऐसे ही आंसर करनी करना है। तो इसका आंसर करें, आंसर करते रहे भैया। आंसर करना है 25 का ए बी सी डी, एक परसेंट, पाँच परसेंट, दस परसेंट या आठ परसेंट। दोस्तों पौधे बड़े मासूम होते हैं, हमें इतना कुछ देते हैं, लेकिन अगर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में अगर सभी पेड़ पौधों की बात करें तो वो जो विकिरण होकर प्रकाश ऑब्जर्व करते हैं वो कितना परसेंट करते हैं, इसका आंसर हमें देना चाहिए। तो पच्चीस का काफ़ी लोगों का आंसर आना स्टार्ट हो चुका है, हीरालाल जी का आ चुका है, प्रभा दुबे, स्लोवंशी जी का, तुषार जी का, हीरालाल जी का, प्रभा दुबे जी का भी, गजराम यादव जी का, राजेश्वरी इबने जी का, दीपिका उइके जी का, दिनेश कुमार जी का और शंकर भूरिया जी का आंसर आ चुका है। काफ़ी अच्छे आंसर आए दोस्तों। तो बिल्कुल यहाँ पर काफ़ी लोगों के आंसर आए हैं सी। भैया इतना सी दस परसेंट नहीं ऑब्जर्व करता है। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में जो पेड़ पौधे होते हैं, जो विकिरण को अवशोषित, जो प्रकाश के सूर्य से जो विकिरण होता है उससे जो प्रकाश के सूर्य अवशोषित करते हैं वो कितना परसेंट करते हैं? एक परसेंट करते हैं दोस्तों, सिर्फ एक परसेंट चीज़ें ऑब्जर्व करते हैं और इतने में वो अपना खाना पीना बना लेते हैं और हमें ऑक्सीजन दे देते हैं। तो एक परसेंट को याद रखें, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, घरों में भूसंपर्कन घरों को इससे बचाने के लिए प्रदान किया जाता है। भैया किससे बचाने के लिए या इससे बचाने के लिए, ऐसे में कंफ्यूज हो जाओगे। तो इसे सीधा समझे कि घरों में भू संपर्कन मतलब कि हम जो अर्थ का वायर डालते हैं वो किस लिए डालते हैं, तो बिजली के झटके, भूकंप के लिए, चक्रवात तूफान या बिजली के लिए, हम किसके लिए उसे डालते हैं? आंसर करें भैया कि घरों में भू संपर्कन घरों को इससे बचाने के लिए प्रदान किया जाता है। तो बिजली के झटके के लिए, भूकंप के लिए, चक्रवात या तूफ-, चक्रवात तूफान के लिए या बिजली के लिए। तेईस का आंसर करें। दिनेश कुमार जी बिल्कुल, क्या गलत हुआ मुझे बिल्कुल बताएं। तो इसका आंसर करें कि तेईस का क्या आंसर होगा। जो भैया पहले हम ऐसा करते थे नॉर्मली, अब तो ज़्यादा टेक्निकल चीज़ें हो चुकी है तो हम फिर भी इस चीज़ का तो उपयोग करते हैं। आपने कई बार देखा होगा कि उपकरण से अगर आपको हल्का सा current लग रहा है तो वो आपके घर में जो इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिसिटी है उसमें अर्थ की प्रॉब्लम होती है। जी हाँ दोस्तों, तो हमें घरों से अर्थ को देना पड़ता है। हम कहीं दूर घर के पीछे साइड या घर के सामने साइड हम ऐसा अर्थ का एक केबल निकाल देते हैं, यानी अर्थ निकाल देते हैं। पहले हम भू संपर्कन मतलब कि ज़मीन में गाड़ कर उसे एक तार बांध देते थे जिससे कि current नहीं लगता था। तो इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा? कमल किशोर जी बिल्कुल, गुड इवनिंग, आप कैसे हैं? तो तेईस का आंसर आना स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी अच्छे आंसर आए। तो इसका आंसर होता है बिजली के झटके। दोस्तों बिजली के झटके ना लगे इसलिए हम अर्थ को ज़मीन में उतारते हैं। ये साधारण लैंग्वेज में है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो बिल्कुल बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है भैया वो होता है, एक अंतरिक्ष यात्री चंद्रमा पर खड़ा है। भैया अंतरिक्ष यात्री है एक चंद्रमा, मतलब कि एक ही है, पृथ्वी का चंद्रमा पर खड़ा है। वह गेंद ऊपर की ओर फेंकता है तो गेंद क्या होगी? हमें इसका आंसर पढ़कर देना है कमेंट बॉक्स में। आ, कमेंट सॉरी ये जो ऑप्शन होते हैं इन्हें पढ़कर हमें आंसर देना होता है। एक अंतरिक्ष यात्री चंद्रमा पर खड़ा है, वह गेंद ऊपर की ओर फेंकता है तो गेंद क्या होगी? चंद्रमा पर उछलती रहेगी, ऊपर जाएगी और फिर चंद्रमा की सतह पर वापस आ जाएगी, अंतरिक्ष में गिर जाएगी, ऊपर ही चली जाएगी और कभी नीचे नहीं आएगी। तो भैया कभी अलविदा ना कहना, ऐसा तो कभी नहीं होगा चंद्रमा पर। तो इसका आंसर करें, बारह का आंसर क्या होगा?
आंसर करते रहें, बिजली, बिल्कुल आंसर करते रहें। आंसर करना आपका जन्मसिद्ध अधिकार है, तो बिल्कुल। और जो भैया जो पढ़ रहे हैं, जिन्हें चीज़ें अच्छी लगती है, वो लाइक को भी करें। लाइक, लाइक, लाइक की जो बटन होती है उसे खटाखट लाइक कर कर कमेंट करें, और कमेंट करने के बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा? बारह का आंसर आना स्टार्ट हो चुका है। राजेश्वरी इब्ने जी का आंसर आ चुका है, तुषार बिल्लोरे जी का, सागर घिरे जी का। तो दोस्तों एक अंतरिक्ष यात्री अगर चंद्रमा पर है, खड़ा है, मतलब कि वह गेंद ऊपर उछालेगा तो क्या होगा? इसका आंसर होता है बी, ऊपर जाएगी फिर चंद्रमा की सतह पर वापस आ जाएगी। क्योंकि होता क्या है, अगर हम पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण ज़्यादा है चंद्रमा की अपेक्षा, तो चंद्रमा पर भी है तो क्या होगा कि चंद्रमा पर भी है तो क्या होगा, चंद्रमा पर भी ऐसा ही होगा भैया, ऊपर जाएगी गेंद वापस जमीन पर, वापस सतह पर आ जाएगी। अगर बात करें कि हम पृथ्वी से की अपेक्षा चंद्रमा पर फलांग मतलब कि जो जंप है वो अगर ज़्यादा मारेंगे तो ऐसा होता है कि वहाँ पर अगर हम यहाँ पर चलते हैं तो अगर चंद्रमा पर ऐसे चलेंगे तो स्पाइडरमैन की तरह मतलब क्रिस की टाइप से उड़ेंगे। तो बिल्कुल वहाँ पर आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। जो पहले नील आर्मस्ट्रांग थे उनके साथ ही उन्होंने जो कदम रखे थे वो ऐसे दोनों पैरों पर, दोनों पैरों को एक साथ लगाकर ही चलना होता है। आपने भी कई मूवी में देखा होगा, तो बिल्कुल इसे याद रखें। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है पटना नदी के किनारे बसा है, मतलब पटना किस नदी के किनारे पर बसा है। दोस्तों इस टाइप के भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्वेश्चन ब्लर है। तो दोस्तों अगर ये चीज़ें आपको क्वेश्चन नहीं दिख रहे हैं तो थोड़ी सी आपकी जो क्वालिटी है वीडियो की उससे थोड़ा सा बढ़ा लें ताकि ये चीज़ें अच्छी दिखे। तो पटना नदी किस किनारे पर बसा है, सतलज पर, गंगा पर, नर्मदा या महानदी पर? इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा? आंसर करें भैया कि पटना जो शहर है वह किस नदी पर बसा है, सतलज पर बसा है क्या, गंगा पर बसा है या नर्मदा नदी पर या महानदी पर? तो इसका आंसर करें। सोलह का आंसर हमें ऐसे करना है ए बी सी डी। तो इसी टाइप से आपको आंसर करना है। आंसर क्या होगा, आंसर करें। तो सोलह का आंसर आना स्टार्ट हो चुका है। गजराम यादव जी का आंसर आ चुका है बी, हीरालाल जी का आंसर आ चुका है सतलज, सागर घिरे जी का आंसर आ चुका है सोलह का बी, मतलब कि गंगा। तो आ, काफ़ी लोग अच्छे आंसर दे रहे हैं। सीधा सा क्वेश्चन है भैया, पटना कहाँ पर है भैया, पटना कहाँ पर है भैया? तो पटना होता है गंगा नदी पर। तो इसका आंसर होता है बी, गंगा नदी। जी हाँ दोस्तों, ऐसे ही याद रखें, गंगा नदी पर। आपने बिहारी लैंग्वेज सुनी होगी, बिल्कुल काफ़ी ऐसे ही बात करते भैया, गंगा के नदी किनारे आ जाना। जी भैया मुझे कम आती है फिर भी मैं ट्राई करता हूँ। तो पटना कहाँ है? बी, गंगा नदी पर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है नर्मदा नदी की औसत लंबाई लगभग कितनी है? दोस्तों एवरेज पूछा गया है, ए, मतलब कि आपसे पूछा गया है कि औसत लंबाई कितनी है, तो 90 किलोमीटर, 900 किलोमीटर, 3200 किलोमीटर, 1300 किलोमीटर या 515 किलोमीटर। तो इसका आंसर करें कि नर्मदा नदी की औसत लगभग लंबाई कितनी है। तो इस टाइप के अगर क्वेश्चन आपसे आए भैया आपको याद होगा कि भैया नर्मदा की तो ये ल-, ये लंबाई है, यहाँ पर बहती है, यहाँ से निकलती है। लेकिन अगर इस टाइप अ, जी आशीष लोवंशी जी बिल्कुल आप सही हैं। तो नर्मदा नदी की औसत ल-, लंबाई लगभग कहाँ कितनी है? तो 900 किलोमीटर है क्या? 13 का आंसर करना ए बी सी। अ, हीरा लाल जी सर मैंने सुना है कि मून पर, अ, कमेंट चला गया। तो भैया नर्मदा नदी की औसत लगभग लंबाई कितनी है? तो इसका आंसर करें 13 का ए, 13 का बी, 13 का सी या 13 का डी। काफ़ी लोगों के अच्छे आंसर आने लगे हैं। जी हाँ दोस्तों बढ़िया आंसर है। तो इसका अगर आपको जैसे सभी को याद होगा नर्मदा का, तो सभी को याद होगा कि 13-12 किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है। अ, मध्य प्रदेश में इसकी 1077 लंबाई है। अ, अमरकंटक अनूपपुर से निकलती है, भरूच के पास गुजरात में गिर जाती है, एस्चुरी बनाती है, डेल्टा नहीं बनाती है। इसके साथ में जो नदी बहती है वो बहती है ताप्ती नदी, ये भी एस्चुरी बनाती है, डेल्टा नहीं बनाती है, दोनों को, अ, साथ में बहती है और ये पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां हैं। तो दोस्तों ये मध्य प्रदेश की जीवन रेखा है बिल्कुल, तो इसका नाम रेवा है। इसे, अ, इसमें जो नदियाँ होती है वो बाईस या चौवालीस सहायक नदियाँ हैं। तो बिल्कुल इस टाइप से याद करें, लेकिन इस टाइप से अगर क्वेश्चन आ जाए तो उसे जो लगभग में आता है उसका भी आंसर दें। तो बिल्कुल इसका आंसर होता है भैया क्या होता है, सी आंसर तेरह किलोमीटर, तेरह सौ किलोमीटर। लेकिन एग्जैक्ट अगर हम बात करें तो 13-12 तो इसकी टोटल लंबाई होती है और 1077 इसकी मध्य प्रदेश में बहती है उसकी लंबाई है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है किसके उत्पादन पर हरित क्रांति प्रभाव सबसे अधिक पड़ा। दोस्तों किसके उत्पादन पर जो हरित क्रांति है उसका प्रभाव पड़ा, मतलब हरित क्रांति की अगर हम शुरुआत की बात करें तो जिनका सबसे ज़्यादा योगदान रहा या जिनने हरित क्रांति के, अ, अ, का उन्होंने शुरू किया तो वो होते हैं हमारे स्वामीनाथन जी। जी हाँ दोस्तों ये चीज़ें याद रखें। हरित क्रांति का अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा अधिक किस प्रभाव, किस पर प्रभाव पड़ा, इसका आंसर करें। 11 का ऐसे करना A B C D. Ashish Lovanshi ji बिल्कुल 41 नदियाँ, 41 सहायक नदियाँ हैं। तो किसके उत्पादन पर हरित क्रांति का प्रभाव सबसे अधिक पड़ा? गेहूं पर पड़ा क्या, दाल पर पड़ा क्या, चावल पर पड़ा या तिलहन पर पड़ा? तो इसका आंसर करें 11 का आंसर क्या होगा। प्रतिभा मालवी जी का आंसर आ चुका है बीट, दीपिका उइके जी का भी आंसर आ चुका है, दिव्या पटेल जी का आंसर आ चुका है, हीरा लाल जी का आंसर आ चुका है, राजेश्वरी इबने जी का आंसर आ चुका है, तुषार बिल्लोरे जी का आंसर आ चुका है। क्या बात है, सभी के अच्छे आंसर है। कमल किशोर राठौर जी का आंसर आ चुका है, गजराम यादव जी, दिनेश कुमार जी। तो दोस्तों हरित क्रांति का सबसे ज़्यादा अगर इफेक्ट प्रभाव पड़ा तो वो पड़ा हमारे गेहूं पर। दोस्तों गेहूं उत्पादन में इतनी वृद्धि हुई कि अब हम हमारी जो पूर्ति है उसके साथ हम दूसरे देशों को भी दे सके, इतनी हमें कैपेबिलिटी आ चुकी है। तो दोस्तों गेहूं का हमने बम्पर उपयोग, बम्पर उत्पादन किया, किसके कारण? हरित क्रांति के कारण। और हम जो सेल्फ डिपेंड बने वो हरित क्रांति के ही कारण बने। तो स्वामीनाथन जी को हमें बिल्कुल दिल से धन्यवाद कहना चाहिए। इसका आंसर होता है ए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है भारत के किस राज्य में प्रसिद्ध सांची का स्तूप स्थित है? तो दोस्तों इसका आंसर करें, भारत के किस राज्य में प्रसिद्ध सांची का स्तूप स्थित है? झारखंड में है क्या, आंध्र प्रदेश में है क्या, महाराष्ट्र में है क्या, मध्य प्रदेश में है? तो भैया इसी टाइप से आपको एमपी पुलिस एग्जाम देखने को मिलेगा, बिल्कुल तैयार रहें, आपका एग्जाम आने वाला है। फॉर्म बिल्कुल 18-19 तारीख तक, 20 तारीख तक आप भरें, क्योंकि होता क्या है vyapam की साइट इतनी कमज़ोर है भैया कि अगर एकदम से बच्चा आएगा तो बिल्कुल या तो हैंग हो जाएगी या तो आपको 12 बजे 1 बजे तक फॉर्म भरने के लिए वेट करना पड़ेगा। और यहाँ पर मैं खास कर उन लड़कों को बता दूँ जिन्होंने पिछले एग्ज़ाम एग्ज़ाम फीस को बिल्कुल चाय नाश्ते में उड़ा दिया है, तो नए पैसों का इंतजाम करें और अभी फॉर्म भर दें, क्योंकि साइट काफ़ी हैंग होती है और उसके बाद में आपको काफ़ी वेट करना पड़ेगा। तो इसलिए आंसर को अभी ही फॉर्म भर दें, जितना हो सके उतना जल्दी। गर्ल्स बॉयज़ दोनों से रिक्वेस्ट है कि देखें समझें आपको कौन सी पोस्ट अच्छी लग रही है कौन सी नहीं। दो पोस्ट है उसमें, रेडियो और उसके बाद में जीडी की, तो जो भी लगे एग्ज़ाम फॉर्म अभी ही भर दे, समय रहते चीज़ें हो जाती है तो अच्छी रहती है। भारत के किस राज्य में प्रसिद्ध सांची का स्तूप स्थित है? इसका आंसर आना स्टार्ट हो चुका है। बिल्कुल हीरा लाल जी, शायद आप रायसेन से ही है, शायद आपने बताया था। तो भारत का जो सांची स्तूप है भैया वो होता है रायसेन मध्य प्रदेश में। मध्य, इसका आंसर होता है डी। और किसने बनाया था यह भी याद रखें, किसने बनाया था? अशोक द्वारा सांची स्तूप का निर्माण किया गया था। तो मध्य प्रदेश में यह स्थित है और कहाँ पर स्थित है? रायसेन जिले में। तो 10 का आंसर होता है डी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जी बिल्कुल, एमपी रायसेन भोपाल से 40 किलोमीटर दूर है। mppsc की बात करें तो इस टाइप से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि कितनी दूर है। एक बार पूछ लिया गया था mppsc में कि ये जो पुनासा डैम है वो खंडवा से कितनी दूर है या ओमकारेश्वर से कितनी दूर है। तो इस टाइप से अगर कोई काफ़ी फेमस चीज़ है तो उसका हो सके अगर एक्स्ट्रा चीज़ें आप पढ़ते हो तो इस टाइप से नॉलेज भी रखें। बढ़ते अगले क्वेश्चन से कि प्रथम पंचवर्षीय योजना को किस वर्ष लागू किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन, बावन, पचपन या पचास में। तो इसका आंसर करें कि प्रथम पंचवर्षीय योजना को किस वर्ष लागू किया गया था। जी बिल्कुल हीरालाल जी, अशोक स्तंभ, अशोक द्वारा जो सांची स्तूप है उसका निर्माण किया गया था। इसका आंसर करें, हमें आंसर करना है नौ का। प्रथम पंचवर्षीय योजना को किस वर्ष लागू किया गया था? ये जो पंचवर्षीय योजना है इन्हें बिल्कुल माइंड में क्लियर करें और ये भी पढ़ें कि कौन सी योजना का क्या उद्देश्य था। दोस्तों ये आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये बिल्कुल कंठस्थ रखें। इनको रटने की ट्रिक ये रहती है कि पाँच पाँच साल का इनमें गैप होता है, जो सड़सठ पैंसठ सड़सठ है वहाँ पर आपको थोड़ा कन्फ्यूजन होगा क्योंकि वहाँ पर युद्ध हुआ था, तो उसे मेनली याद रख लें।
और फिर क्या होगा कि ये जो प्रथम पंचवर्षीय योजना है आपको बिल्कुल सीक्वेंस में याद होगी तो अच्छे से होगी। तो इसका आंसर करें, प्रथम पंचवर्षीय योजना को किस वर्ष लागू किया गया था? इसका आंसर करें, ए का, बी का, सी का, डी। बिल्कुल आंसर करते रहे भैया, क्या आंसर होगा? आंसर करें, आंसर क्या होगा? आशीष लोवंशी जी का बिल्कुल आंसर सही है। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना को किस वर्ष लागू किया गया था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। बावन वाले ध्यान रखें भैया, उन्नीस सौ इक्यावन में हमने पंचवर्षीय योजना को लागू कर दिया था। तो इसका आंसर होता है ये। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला जो क्वेश्चन है भैया, पोषण नाल, भैया ये जो क्वेश्चन करा रहा हूँ सिर्फ इसका एकमात्र यही उद्देश्य है कि आप एग्जाम को समझ लो कि एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछे जा रहे हैं। बिल सिर्फ क्वेश्चन को देखें पढ़ें ऐसा नहीं है, एनालाइज करते चले कि भैया इतने क्वेश्चन सर ने करवाए या इतने लेक्चर हमने दिए, तो आपको एक अजीब मतलब एक अलग ही आपका माइंड सेट होगा। यही पहली सीढ़ी है एग्ज़ाम को समझने की। तो कुछ हद तक जो लोग जो बच्चे रेगुलर आ रहे हैं उन्हें ये चीज़ें का एहसास हो चुका होगा कि क्वेश्चन में एग्ज़ाम किस टाइप से पूछे जाते हैं, किस टाइप से आ रहे हैं, किस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं। तो इसी टाइप का यही लेवल बना कर रखें, इससे लेवल थोड़ा बड़ा भली ले, क्योंकि अगर एग्ज़ाम थोड़ा कर रहा आया तो आप संभल कर रहे हैं। तो पोषण नाल के किस भाग में भोजन का अंतिम पाचन होता है? अट्ठाईस का आंसर आपको करना है, बड़ी आंत, आमाशय, मुख गुहा, छोटी आंत। इसका आंसर करें भैया, आंसर क्या होगा? नीलेश सेन जी बिल्कुल हम चैप्टर वाइज आगे चीज़ें देखने के, आपको चैप्टर वाइज चीज़ें देखी देखने को मिलेगी, लेकिन हम अभी जो है एग्ज़ाम में दीदार कर रहे हैं दोस्तों कि एग्ज़ाम के जो क्वेश्चन हैं वो आते कैसे हैं, समझ में तो आए चीज़ें। हम ये जो पुरानी चीज़ें इनको रिवीजन करेंगे, नई चीज़ें अब जो दो तीन चार क्लास रह गई है उसके बाद से आपको स्टार्ट हो जाएगी। तो बिल्कुल आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं। तो भैया जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को तो प्रेस करना ही करना है। कमल किशोर राठौर जी का आंसर आ चुका है, राजेश्वरी इवने जी का आंसर आ चुका है, बिल्कुल कार्तिक जी का आंसर आ चुका है, दिनेश कुमार जी का, सागर घिरे जी का, प्रभात दुबे जी का। तो भैया बढ़िया क्वेश्चन है और बढ़िया आंसर मिले हैं। तो पोषण नाल के किस भाग में भोजन का अंतिम पाचन होता है? तो भैया किसमें होता है? छोटी आंत में होता है। तो पोषण नाल में जब छोटी जो जो भी भोजन है उसका जो पाचन होता है छोटी आंत से होता है। जो ब्लड में जो खाद्य पदार्थ से हमें जो चीज़ें मिलती है जिससे हमारी मशीन चलती है, तो वो कहाँ पर अवशोषित होती है? वो छोटी आंत में होती है। अब भैया ये है कि ऊपर वाले ने जो ये डिज़ाइन तैयार किया है तो छोटी आंत ही क्यों दे दी, बड़ी आंत मतलब छोटी आंत का ही सारा काम है तो बड़ी आंत क्यों दे दी? तो बड़ी आंत से भी एक क्वेश्चन बनता है भैया, क्या बनता है कि जो पानी का अवशोषण होता है वो किस आंत से होता है? भैया ये जो अपशिष्ट पदार्थ से जो भी थोड़ा बहुत बचा कुचा रहता है वो कहाँ से होता है? हमारी बड़ी आंत से होता है। गन्ने की मशीन हमेशा याद रखना, छोटी आंत में जो पहला गन्ना मशीन में जाता है तो उससे तो बढ़िया बढ़िया रस निकलता है, हम गिलास भरते हैं और पी लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, जो गन्ने वाला होता है वो उसे एक बार और चलाता है, तो वहीं पर होता है काम शुरू। बड़ी आंत का जो भी थोड़ा बहुत बचा होता है वो चीज़ें ऑब्जर्व करके हमें दे देता है। तो इसका आंसर होता है क्या भैया? फोर डी अट्ठाईस का आंसर डी छोटी आंत। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, किलोवाट घंटा निम्न की इकाई है। दोस्तों जो किलोवाट घंटा है ये इकाइयां आप हमेशा याद रखें। इसका आंसर करें 25 का क्या होगा। किलोवाट घंटा निम्न इकाइयां हैं, तो विद्युत विभव की, विद्युत ऊर्जा की, विद्युत आवेश की या विद्युत शक्ति की। इसका आंसर करें भैया, आंसर क्या होगा। खटाखट आंसर करें, लिंक को शेयर करें। आज शायद मकर संक्रांति है, काफ़ी बच्चे नहीं आए हैं, हो सकता है कि लड्डू खा रहे होंगे। तो भैया दिल्ली के लड्डू मेरे लिए भी ले आते, आ, किसी ने नहीं पूछा। क्या बात है दोस्तों, बिल्कुल आपको ना मकर संक्रांति की किसी ने बधाई दी, ना किसी ने तिल्ली के लिए पूछा। भैया भले ही झूठ झूठी बात ही पूछ लेते कि सर खाओगे क्या, तो बिल्कुल इसका आंसर है कोई बात नहीं दोस्तों। तो किलोवाट घंटा निम्न इकाई है विद्युत की, विद्युत विभव की, विद्युत ऊर्जा की, विद्युत आवेश की या विद्युत शक्ति की। तो 25 का आंसर करें, 25 का आंसर क्या होगा। आंसर आना स्टार्ट हो चुका है। अट्ठाईस का, पच्चीस का आंसर हमें देना है। प्रभा दुबे जी का आंसर आ चुका है, दिव्या पटेल जी का आंसर आ चुका है, तुषार बिल्लोरे जी का आंसर आ चुका है, गजराम जी का आंसर आ चुका है, गौरव खड़े जी का आंसर आ चुका है, दीपिका उइके जी का आंसर आ चुका है। बिल्कुल किलोवाट घंटे में की जो इकाई है वो क्या है दोस्तों, तो वो होती है हमारी क्या, विद्युत ऊर्जा। दोस्तों विद्युत ऊर्जा जो है किलोवाट किलोवाट घंटा विद्युत ऊर्जा की इकाई है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है भैया वो होता है हमारा, निम्न में से कौन सा जैव संहति ईंधन ऊर्जा का स्रोत नहीं है। दोस्तों निम्न में से कौन सा जैव संहति ईंधन ऊर्जा का स्रोत नहीं है, मतलब बायोमास एनर्जी नहीं है। इसका आंसर हमें करना है, आंसर ऐसे करना है। आशीष लोवंशी जी बिल्कुल आपको भी बधाइयाँ, कोई बात नहीं है। तेईस का क्या होगा आंसर करें। बायोमास एनर्जी कौन सी नहीं है, कोयला, नाभिकीय ऊर्जा, लकड़ी या गोबर गैस। इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा, आंसर करते रहें। आंसर क्या होगा, आंसर करें। तेईस का आंसर हमें ऐसे ही करना है, ए बी सी या डी। तो इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा। वो जो नए हैं भैया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दे। शंकर भूरिया जी का आंसर आ चुका है, राजेश्वरी इवने जी का आंसर आ चुका है, कमल किशोर जी का आंसर आ चुका है, मयंक मालवी जी का आंसर आ चुका है, प्रभा दुबे जी का आंसर आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, दिनेश कुमार जी का, राजेश्वरी इवने जी का, गजराम यादव जी का, आशीष लोवंशी जी का। क्या बात है दोस्तों, काफ़ी लोगों के अच्छे आंसर आए। निम्न में से कौन सा बायोमास एनर्जी नहीं है, तो वो होता है भैया नाभिकीय ऊर्जा, कोयला, लकड़ी, गोबर गैस, ये सारी चीज़ें आपको पता है। तो ये बायोमास एनर्जी में आती है, नाभिकीय ऊर्जा बायोमास एनर्जी में नहीं आती है। तो ये क्या है, न्यूक्लियर एनर्जी है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है अनुवांशिकता की इकाई क्या है। तो इसके ऑप्शन है नाभिक, जीन, केंद्रिक और गुणसूत्र। तो इनके या आंसर दें। 21 का आंसर क्या होगा, इसका आंसर करें। अनुवांशिकता की इकाई है नाभिक, जीन, केंद्रिक या गुणसूत्र। तो इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा।
आंसर करना आपका जन्मसिद्ध अधिकार है, आंसर आपको करने ही है, स्पीड में करने हैं। तो अनुवंश अनुवांशिकता की इकाई क्या है? नाभिक है क्या, जीन है क्या, केंद्रक है या केंद्रिक है या गुणसूत्र है? इक्कीस का आंसर ऐसे ही करना, ए बी सी। तो मयंक मालवीय जी का आंसर आ चुका है, प्रभा दुबे जी का आंसर आ चुका है, दिनेश कुमार जी का, कमल किशोर राठौर जी का आंसर आ चुका है, गजराम यादव जी का, सकराम भूरिया, दीपेश जी का, दिनेश कुमार जी का। दोस्तों बिल्कुल अनुवांशिकता की इकाई की अगर हम बात करें तो क्या होती है भैया? जीन। जीन किसने खोजी थी? मेंडल ने खोजी थी। जी हाँ दोस्तों, मेंडल ने अनुवांशिकता की इकाई जीन होती है और इसकी खोज की थी मेंडल ने। नाभिक की बात करें तो रदरफोर्ड ने की थी, केंद्रक की बात करें तो ब्राउन ने की थी, गुणसूत्र की बात करें तो गुणसूत्र की खोज शायद किसने की थी, मुझे स्लिप हो रहा है, अगर आपको पता है तो बिल्कुल इसका या इसे कमेंट बॉक्स में करें, आंसर क्या होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है एकलव्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? एकलव्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? इसका आंसर करें जूनियर खिलाड़ी, प्रशिक्षक, सीनियर खिलाड़ी या कोच। तो इसका आंसर क्या होगा? बाईस का ए, बाईस का बी, बाईस का सी या बाईस का डी। एकलव्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? जूनियर खिलाड़ी को दिया जाता है, प्रशिक्षक को, सीनियर खिलाड़ी को या कोच को। बाईस का आंसर करना है ए बी सी डी। तो इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा? काफी बच्चे प्रयास अच्छा कर रहे हैं, तो भैया ऐसे ही प्रयास करना है। एकलव्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? जूनियर खिलाड़ियों को, प्रशिक्षक को, सीनियर खिलाड़ी को या कोच को। तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर करें। आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं। बाबिस का सविता जी का आंसर आ चुका है, आशीष लोवंशी जी का आंसर आ चुका है, दिनेश कुमार जी का आंसर आ चुका है, कमल किशोर जी का, दिनेश कुमार जी का, शंकर जी का, गौरव जी का, प्रभा जी का, सागर घीरे जी का, दीपा दीपेश जी का, बिल्कुल राजेश्वरी इबने जी का, दिव्या पटेल जी का और दीपिका उइके जी का भी आंसर आ चुका है। तो भैया इसका आंसर होता है एकलव्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? सीनियर सॉरी जूनियर खिलाड़ी को दिया जाता है। एकलव्य मतलब अकेला व्यक्ति है, जूनियर खिलाड़ी होता है, अकेला होता है ना भैया, तू जूनियर के साथ ऐसा बिहेव करते हैं। नॉर्मली मैं ये सिर्फ चीज़ें आपको बताने के लिए कह रहा हूँ कि एकलव्य मतलब कि एकलव्य, इसे ऐसा करें एकलव्य मतलब एक तरफ का होगा, तो जूनियर खिलाड़ी एक एक ही बड़ा संघर्ष करता है, क्योंकि संघर्ष से जिनके संघर्ष तो करना पड़ेगा। जूनियर खिलाड़ी को काफ़ी संघर्ष करना रहता है तो उसे एकलव्य दे देता, एकलव्य पुरस्कार दिया जाता है। प्रशिक्षक को क्या दिया जाता है, सीनियर खिलाड़ी को क्या दिया जाता है, कोच को क्या दिया जाता है। अगले स्लाइड में हम जो पूरी डिटेल से जब हम इनके पुरस्कारों के साथ, जैसे कि क्या योजना होती है, वो सॉरी कितनी राशि दी जाती है, इस पर एक एक टॉपिक पर अपन वीडियो के साथ माध्यम से पढ़ेंगे, लेक्चर के माध्यम से पढ़ेंगे, ताकि आप नोट्स भी बना सको और तैयार भी कर सको। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन तब लागू किया जाता है जब आ, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन तब लागू किया जाता है, मतलब इसका आंसर हमें देना है। पुलिस की ओर से गोलीबारी हुई, संवैधानिक तंत्र असफल हो गया, राज्यपाल केंद्र के प्रति निष्ठा निष्ठा मंत्री गलत बर्ताव करने लगे। तो इसका आंसर करें, आंसर करें भैया, मुझे इस कमेंट का आंसर बिल्कुल समझ में नहीं आया। दिनेश अहिरवार जी भैया का मोबाइल में क्लास ले रहा हूँ मैं हीरा लाल, क्या बात है भैया दिनेश अहिरवाल जी, बिल्कुल <laughs> आप क्या मतलब कि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन तब लागू होगा भैया, एक वो चीज़, चलो किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन तब लागू किया जाता है, तो इसका आंसर करें पुलिस की ओर से गोलाबारी हुई हो, पुलिस की ओर से गोलीबारी होती रहती है तो क्या इसका मतलब हम राष्ट्रपति शासन लगा दे, यस या नो? नहीं। संवैधानिक तंत्र, संवैधानिक तंत्र असफल हो गया हो, भैया संवैधानिक तंत्र असफल नहीं होता अगर यहाँ पर कहीं, क्योंकि संवैधानिक तंत्र बिल्कुल भी असफल नहीं होता, लेकिन हो सकता है, तो इसे छोड़ देते हैं। राज्यपाल केंद्र के प्रति निष्ठाहीन बन जाए तो राज्यपाल केंद्र के प्रति निष्ठाहीन बन जाए तो ये भी कभी हो, देख लेते हैं आगे। मुख्यमंत्री गलत बर्ताव करने लगे, तो भैया ये दो चीज़ें तो हट गई। अब हमें आंसर कहाँ देना है, संवैधानिक तंत्र असफल हो गया हो, राज्यपाल केंद्र के प्रति निष्ठाहीन बन गया हो, तो दोनों में से आंसर आपको देखना है कि कब हम राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं। तो आंसर करें 18 का क्या आंसर होगा, आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं, काफ़ी लोगों ने अच्छे आंसर दिए हैं। तो बिल्कुल भैया जब संवैधानिक तंत्र वैसे तो असफल नहीं होता, लेकिन असफल होता है तो किसके पास शक्तियां चली जाती है, राष्ट्रपति की। भैया अब तू हट, अब मैं काम करूंगा। अगर राज्य की बात करें तो राज्य में कौन होता है हमारा, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन तब लागू किया जाता है जब संवैधानिक तंत्र असफल हो गया हो, तो वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाता है और वहाँ पर जो मेन अधिकारी या मेन रोल निभाता है वो कौन होता है, राज्यपाल होता है। जी हाँ दोस्तों, तो इसका आंसर होता है बी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, ब्रिटिश संसद के सदस्य बनने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो भैया डी एन बाचा, सुरेंद्र बनर्जी, फिरोज शाह मेहता या दादा भाई नेरोजी। इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा, हमें आंसर करना है तेरह का। तेरह का आंसर क्या होगा, इसका आंसर करें कि ब्रिटिश संसद के सदस्य बनने वाले प्रथम भारतीय कौन थे। ब्रिटिश संसद के बात यहाँ पर हो रही है कि सदस्य हम जब बने थे तो पहले जो प्रथम भारतीय थे वो कौन थे, डी एन बाचा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, फिरोज शाह मेहता या दादा भाई नेरोजी। तो इसका आंसर करें, ग्यारह का आंसर क्या होगा। आंसर काफ़ी स्लो आ रहे हैं तो लेक्चर ऐसा भी स्लो चल रहे हैं, तो भैया स्पीड बढ़ाओगे आंसर की तो आपको और अधिक क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ब्रिटिश संसद के सदस्य बनने वाले प्रथम भारतीय कौन थे, इसका आंसर करें डी एन बाचा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, फिरोज शाह मेहता या दादा भाई नेरोजी। इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा। प्रभा दुबे जी नहीं पता, कोई दिक्कत नहीं, तुक्का भी लगा सकते हैं क्योंकि हमें जो यहाँ पर होता है वो हम vyapam की तैयारी कर रहे हैं, तुक्का लगाना भी। तो दीपेश जी का आंसर आ चुका है, आशीष लोवंशी जी का आंसर आ चुका है, राजेश्वरी इबने जी का आंसर आ चुका है, बरसा राठौर, प्रभा दुबे जी का, गौरव खड़े जी का, दीपिका उइके जी का, दिनेश कुमार जी का, दीपेश जी का, दीपेश जी का आंसर आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, जब ब्रिटिश संसद के सदस्य बनने के लिए कहा गया तो प्रथम भारतीय कौन थे? तो भैया वो थे हमारे दादा नेहरू जी। अब इसे याद कैसे करना है दोस्तों? अब देखो दादाजी हैं, रिस्पेक्ट करना पड़ेगा और हमारा जो भारत है वो पितृसत्तात्मक चीज़ों पर चलता है, मतलब नॉर्मली यहाँ पर हम बात करें तो ऐसे ही चलता है। अब ब्रिटिश संसद में सदस्य बनना था, नई चीज़ें थी भारत के लोगों के लिए, तो भैया किसको दे? दादा भाई नेहरू जी को दे, क्योंकि ये दादाजी थे और दादाजी की उम्र को देखते हुए मतलब कि इन्होंने कहा कि दादाजी आप जाओ और आप संभालो, क्योंकि अनुभव आपके पास है। तो दादा भाई नेहरू जी मतलब दादाजी को हमने कहाँ पहुँचाया? ब्रिटिश संसद में, कि दादाजी आप देख के आओ, सदस्य बनो, क्या कहानी है, हमें कैसे आज़ादी मिलेगी। तो इसका आंसर होता है डी, ऐसे ही याद करना है। तो शब्द गुगली किससे संबंधित है भैया? बारह का आंसर करें, आंसर करें कि शब्द गुगली गुगली किससे संबंधित है? एथलेटिक्स से, क्रिकेट से, फुटबॉल से या बैडमिंटन से? इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा? ते बारह का आंसर करना है, बारह का ए बी सी डी ऐसे ही आंसर करना है। ये जो गुगली शब्द है वो किस खेल से संबंधित है, इसका आंसर करें। जी बिल्कुल आंसर करते रहें भैया, आंसर स्पीड में दें ताकि और चीज़ें आगे हैं, काफ़ी चीज़ें आपको मिलेगी। शब्द गुगली किससे संबंधित है? एथलेटिक्स से, क्रिकेट से, फुटबॉल से या बैडमिंटन से? तो इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा? आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं। कमल किशोर राठौर जी का आंसर आ चुका है, दिनेश कुमार जी का, सागर घीरे जी का, प्रतीक ग्वाली जी का, राजेश्वरी इबने जी का, गौरव जी का, राजेश्वरी जी का, पवन सिंह जी का, दिनेश कुमार जी का, दुर्गा अहिरवार जी का भी। हाँ दोस्तों, हीरालाल जी का और माया बघेल जी का। तो दोस्तों काफ़ी अच्छे आंसर आ रहे हैं। शब्द गुगली किससे संबंधित है? ये होता है इसका आंसर बी, क्रिकेट से। अगर आपको हरभजन सिंह याद होंगे दोस्तों तो उनकी जो स्पिन कराने की जो टेक्निक थी वो काफ़ी काफ़ी एंटिक थी। मतलब कि अगर हम बात करें तो गुगली किससे संबंधित है? वो क्रिकेट से संबंधित है। तो बिल्कुल इसका आंसर होता है बारह का भी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है, उस ग्रह का नाम बताइए जो लाल रंग में दिखाई देता है, मतलब लाल लाल रंग का दिखता है। उस ग्रह का नाम बताइए जो लाल रंग का दिखता है। तो तीस का आंसर हमें देना है ए बी सी डी। तो इसका आंसर करें, आंसर क्या होगा? मंगल, बृहस्पति, पृथ्वी या नेपच्यून। आंसर क्या होगा? आंसर करें भैया। उस गिरह को, उस गिरह का नाम बताना है। और सबसे पहले तो ये जो लाइक का बटन है उसे लाइक कर कर आए, अच्छे व्यक्तित्व का हमें परिचय देना है। तो उस ग्रह का नाम बताइए जो लाल रंग में दिखता है, मंगल, बृहस्पति, पृथ्वी या नेपच्यून। कौन सा ग्रह लाल दिखता है भैया? काफ़ी मशक्क़त कर रहे हैं इस पर काफ़ी चीज़ें खोजने के लिए, हमने भी कुछ चीज़ें स्टार्ट की हैं। तो बिल्कुल, तो इसका नाम क्या होगा? मंगल होगा, बृहस्पति होगा, पृथ्वी होगा या नेपच्यून होगा? आंसर तीस का आंसर क्या होगा? आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं। दीपिका उइके जी का आंसर हो चुका, सागर गिरे जी का, दिनेश कुमार जी का, राजेश्वरी इवने जी का, माया बघेल जी का, गोविंद भूरिया जी का, बरिया जी का, दिनेश कुमार जी का, राजेश्वरी इवने, दुर्गा अहिरवार, बिल्कुल हीरालाल जी, आशीष लोवंशी जी, नर्मदा तिवारी जी, वर्षा राठौर जी और दीप, दीपेश जी। तो बिल्कुल इसका आंसर क्या होता है भैया? इसका आंसर होता है मंगल। मंगल हो तो उस ग्रह का नाम है जो लाल कलर का दिखाई देता है वो होता है मंगल। और अगर पृथ्वी की बात करें तो यह दिखती है नीली। बृहस्पति की बात करें तो भैया बृहस्पति को आप गूगल पे जाकर देखना किस कलर का दिखता है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो होता है, सोनू अपने रसायन विज्ञान प्रयोगशाला में एक प्रयोग कर रहा है। सोनू जो है भैया वो केमिस्ट्री की प्रयोगशाला मतलब केमिस्ट्री का स्टूडेंट है, तो वो रसायन विज्ञान में क्या कर रहा है, एक प्रयोग कर रहा है। उसने बुनसेन बर्नर के वायु विवर को खोला था, निम्न को प्राप्त करने के लिए समायोजित किया जा किया है। मतलब कि हमें यहाँ बताना है कि ये जो सोनू प्रयोगशाला में बुनसेन बर्नर वायु विवर को खोला, मतलब कि वो जो आग से आपने देखा होगा एक यंत्र, मतलब कि एक नली जैसा जिससे चीज़ें आगी निकलती है, तो वह किस लिए खोला होगा इसका याद करें। तो पीली लो के लिए, नीली लो के लिए, चमकदार लो के लिए, हरी लो के लिए। तो इसका अगर आप माइंड सेट करोगे भैया, अगर पुलिस एग्जाम या एमपी पुलिस एग्जाम की शिफ्टों की बात करूं तो यही क्वेश्चन कम से कम 20 से 25 बार पूछा गया है। तो अब ये क्यों पूछा गया है, अगर आपको नहीं समझ में आता तो एक चीज़ हमेशा याद रखें, नीली लो जो होती है सबसे बेस्ट होती है, वो सबसे जो ऊष्मा देती है वो सबसे अधिक देती है कौन सी, और जो चरम दहन होता है अगर अग्नि में या कहीं पर तो वो होता है नीली लो, उसमें सबसे ज़्यादा पावर, मतलब वही समझना है तो क्या करें, नीली लो को लगा दे। तो इसका आंसर क्या होगा राजेश्वरी इवने जी, अगर आपको किसी भी तरह की अगर अग्नि से रिलेटिव या आग से या लो से रिलेटिव कोई भी क्वेश्चन आए और अगर आपसे नहीं बनता है, सभी स्टूडेंट के लिए है, तो भैया क्या लगा दे, उसमें नीली लो लगा दे, तो उसका आंसर 90% तो नीली लो ही रहता है। मैंने 25 शिफ्ट के जो आंसर ओल्ड क्वेश्चन पेपर देखे थे उसमें यही क्वेश्चन घुमा फिरा कर दे दिया गया था कि कौन सी लो सबसे अधिक ऊष्मा है, परम चरम क्या होता है अग्नि का, वो जो सुनार होता है वो आग लगाता है तो वो सबसे कौन सी लो का है, जो गैस स्टोव है उसमें सबसे अधिक लो या उष्मा कौन सी देती है। तो बस इसको याद रखें, क्या रखें, नीली लो, बिल्कुल। तो इसका आंसर होता है बी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
रेबीज का मुख्य लक्षण क्या होता है? भूख का अभाव तथा पेट खराब होना, ये रेबीज का बिल्कुल नहीं है। तो गंभीर पीठ दर्द या सिर दर्द, उच्च ज्वर एवं कंप कंप कपी या हाइड्रोफोबिया, पानी से डरना। रेबीज का मुख्य लक्षण क्या होता है? 11 का आंसर करें, 11 का क्या आंसर होगा? तो इसका आंसर करें। जिन लोगों का आंसर बी है, उस जिन लोगों का पुराने क्वेश्चनों का आंसर नीली लो था, उनका सभी का सही है। तो इसका आंसर करें 11 का कि रेबीज का मुख्य लक्षण क्या होता है? भूख का अभाव तथा पेट खराब होना, गंभीर पीठ तथा दर्द, दर्द तथा सिर दर्द, उच्च ज्वार एवं कपकपी, हाइड्रोफोबिया, पानी से डरना। गौरव जी बिल्कुल, मैं ये जो क्लास है वो 9 बजे से स्टार्ट हो जाती हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वो घंटे का बेल आइकन है उसे थोड़ा सा तेज़ दबा दें ताकि आप तक खबर पहुंच जाए और आप मोबाइल में देखो और उन्हें वो 9 बजे आप स्टार्ट हो जाए। तो भैया 9 बजे क्लास आती है, गौरव जी बिल्कुल आप आएँ, आपका स्वागत है। तो इसका आंसर काफ़ी लोगों ने अच्छा दिया भैया। तो ये रेबीज का मुख्य लक्षण क्या होगा? ये कुत्ते के काटने से होता है, लेकिन बंदर के काटने से भी होता है और लेकिन बिल्ली के काटने से भी होता है। तो ये तीन, कुत्ता तो आपको हर बुक में मिल जाएगा, लेकिन ये जो बिल्ली और बंदर है इसे भी याद रखें, ये भी खतरनाक है, रेबीज इससे भी होता है। और भूख का अभाव तथा पेट खराब होना, ये तो भैया ऐसा होता है कि कुछ अटर सटर खा लिया होगा, मतलब कि फुल्की वगैरह, अब तो चीज़ें चलती है। गंभीर पीठ दर्द, सिर दर्द, कोरोना नहीं होगा आपको। उच्च ज्वार एवं कपकपी, ये आपको मलेरिया के लक्षण है। हाइड्रोफोबिया, पानी से डरना, यही इसका होता है। 11 का होता है क्या? डी आंसर। तो बिल्कुल जिन लोगों का आंसर डी है उन्हें काफ़ी बधाइयाँ, शुभकामनाएं। तो इसका आंसर होता है डी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा नहीं दिया गया है? दोस्तों शास्त्रीय भाषा तो hindi, तेलुगु, तमिल या संस्कृत। निम्नलिखित में से किस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा नहीं दिया गया है? 40 का आंसर आपको करना है, बिल्कुल ताकत लगा कर करें कि इसका आंसर क्या होगा। hindi भाषी प्रदेश के विद्यार्थी हो आप, बिल्कुल इसका आंसर hindi में दें कि क्या होगा। निम्नलिखित में से किस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा नहीं दिया गया है? hindi, तेलुगु, तमिल या संस्कृत, कौन सी भाषा होगी? दिमाग लगाएं, आंसर करें। 40 का आंसर क्या होगा? आंसर करें, खटाखट आंसर करें। 40 नंबर के क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि निम्नलिखित में से किस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा नहीं दिया गया? hindi, तेलुगु, तमिल या संस्कृत। तो हीरालाल जी का आंसर आ चुका है, बी आंसर बता रहे हैं। राजेश्वरी इबने जी का आंसर आ चुका है। तो भैया खटाखट आंसर करें, आंसर क्या होगा? कौन सी भाषा है जिसमें शास्त्रीय शास्त्रीय भाषा का दर्जा नहीं प्राप्त है? आपको आश्चर्यचकित होगा कि यह लैंग्वेज भी हो सकती है। तो आशीष लोबंसी जी, अभी आधे लोगों ने लाइक किया है सर। अरे जी नहीं, बिल्कुल यार, थोड़ा बहुत तो ख्याल रखें मेरा। तो भैया आशीष जी आज वो आप ही एक बार दो लाइक कर दें, एक बार नहीं एक ही बार लाइक करना है, तो आ, बिल्कुल लाइक करें और इसका आंसर करें क्या होगा। वर्षा राठौर जी का आंसर आ चुका है, दीपिका उइके जी का आंसर आ चुका है, दीपेश जी का आंसर आ चुका है, माया बघेल जी का आंसर आ चुका है, आशीष लोवंशी जी का, दुर्गा अहिरवार जी का, सागर गिरे जी का, गोविंद भारिया जी का, दिनेश कुमार जी का। तो काफ़ी बढ़िया आंसर है भैया। जिन लोगों के आंसर है ए hindi, उनका सभी का सही है, बाकी जिन्होंने अटर सटर लगाया है उनका अटर सटर गलत है। तो निम्नलिखित में से किस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा नहीं दिया गया है? तो वो hindi को नहीं दिया गया है। दोस्तों संस्कृत में शास्त्र लिखे गए, तमिल में लिखे गए, तेलुगु में लिखे गए, लेकिन hindi में है इतनी प्यारी भाषा होने के बाद में भी शास्त्रों का अभाव रहा, तो इसे शास्त्रीय भाषा नहीं कहा जाता है। तेलुगु या तमिल की बात, संस्कृत की बात करें तो इनमें हमें शास्त्र देखने को मिलते हैं। बिल्कुल बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, mp si में कई बार पूछा जाता है, तो इसका इसे ध्यान रखें, नोट कर कर रख लें या याद रख लें। hindi शास्त्रीय भाषा का दर्जा नहीं प्राप्त है, mp si का मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन है। भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी अपने द्वारा प्रथम डाकघर कब खोला गया था? तो दोस्तों इसका आंसर तो आप सभी को मालूम होगा कि जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने प्रथम बार अपना डाकघर कहाँ खोला था, तो वो खोला था कलकत्ता में, और कलकत्ता कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। तो भैया अब अब बात करते हैं कि जिन लोगों को डाउट है, जिन लोगों को प्रॉब्लम है, जिन लोगों को कुछ भी क्वेश्चन वगैरह में कुछ भी प्रॉब्लम हो तो इसका कमेंट बॉक्स में आपके लिए पाँच से दस मिनट रखते हैं। आज थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि आज मकर संक्रांति है, तो अपनी समस्याएं मुझे बताएं, सुझाव अपने दें, कैसी क्लास चल रही है, कैसी आपकी पढ़ाई हो रही है, इसका आंसर क्या होगा ये तो सभी को मालूम होंगे। तो आ, बिल्कुल आंसर करें, आंसर क्या होगा नहीं करना है, आपकी समस्या बता दीजिए, फिर उसके बाद में हम क्लास को ऑफ करेंगे, सेशन को ऑफ करेंगे। बिल्कुल तो जो भी डाउट हो, जो भी क्वेश्चन है आप मुझे पूछ सकते हैं, आप बिल्कुल इसके हकदार हैं। तो भैया बिल्कुल पूछें कि आपको जो भी प्रॉब्लम हो वो पूछ सकते हैं। पाँच मिनट का आपके पास टाइम है, दस मिनट का भी टाइम है, तो बिल्कुल पूछें। आ, माया जी का आंसर आ चुका है, गोविंद भरिया जी का आंसर आ चुका है, मोनू शर्मा जी का आंसर आ चुका है, कमल लालवानी जी का आंसर आ चुका है, तुषार जी का आंसर आ चुका है। बिल्कुल बढ़िया दोस्तों, तो अच्छे आंसर हैं आपके, आंसर करते रहें। लेकिन आ, अगर आपको एमपी पुलिस एग्जाम से रिलेटिव जो भी डाउट हो, जो भी बुक वगैरह के बारे में नॉलेज लेना हो या कोई भी समस्या हो, वो बिल्कुल मुझसे पूछे कमेंट करके। तुषार बिल्लोरे जी, ये पहला ही क्वेश्चन है, ये सेकंड बार में आया है, तो बिल्कुल आ, सर मून पर 500 ईयर तक का जीवन हो सकता है क्या? भैया मैं मून पर अगर जाऊंगा बिल्कुल हो सकता है, लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें तो मुझे इसका कोई आइडिया नहीं है कि मून पर कितने सालों का, क्योंकि मून पर अभी कोई गया ही नहीं है। अगर गया भी होगा तो जीवन अभी देखने को मिला नहीं है, वरना नहीं तो बस्तियाँ वगैरह बसा लेते लोग, वहाँ पर भी प्लाट काट देते, कॉलोनियाँ काट देते, बिल्डिंग बना देते। लेकिन मून पर अगर पानी मिलता है या कुछ ऐसी अपने जीवन जीने लायक कोई चीज़ें मिलती है तो बिल्कुल वहाँ पर 500 क्या हज़ारों साल तक जीवन जीने का आशय स्टार्ट हो सकता है। कुछ कमेंट में ले लेता हूँ। दीपे दीपेश जी बिल्कुल आपका स्वागत है, वेलकम है। तो sir group two sub group four के सभी विषय की क्लास ऑनलाइन होती है क्या? गौरव खेड़े जी बिल्कुल ग्रुप टू ग्रुप फोर के ऑनलाइन क्लासेस सब स्टार्ट हो चुके हैं प्रॉपरली रूप से। सुबह मॉर्निंग के टाइम में आपको सारी क्लासेस मिलेगी, तो बिल्कुल आप अटेंड करें। ग्रुप टू या ग्रुप फोर का आ, की आप तैयारी कर रहे हैं तो सुबह से क्लासेस लें। एमपी पुलिस और ग्रुप टू ग्रुप फोर की बिल्कुल आपको ऑनलाइन क्लासेस मिलेंगी। आ, शायद हुगली नदी पर कोलकाता है जी बिल्कुल। आ, किंग पर आपको क्या करना पड़ेगा, जो किरण की बुक होती है, पहले आप जो आर एस अग्रवाल है वो बुक को लगा लें, आपके बेसिक फंडे थोड़े थोड़े क्लियर हो जाएंगे। फिर आप क्या करो कि ये जो एसएससी की लाल कट्टा, मतलब कि नॉर्मली बच्चे उसे लाल कट्टे के नाम से ही जानते हैं, तो किरण पब्लिकेशन द्वारा वह बुक निकाली जाती है, तो उसे लगा लें। इससे क्या होगा, आपका आ, आ, सिंपल और एडवांस दोनों ही maths आपके तगड़े हो जाएंगे। जो लेवल इस एग्जाम में पूछा जाता है वो इन दोनों बुकों से आपको पर, पर, पर्याप्त मिल सकेगा। गजराम यादव जी, मुझे gk का ही प्रभार मिला है, बिल्कुल आप maths reasoning के लिए एक्सपर्ट टीचर आपको इस ऑनलाइन क्लास के माध्यम से मिलेंगे, तो सुबह के टाइम में आपको बिल्कुल चीज़ें मिलेंगी इससे रिलेटिव। हीरा लाल जी सर न्यूज में बता रहे थे कि एक व्यक्ति ने प्लॉट गिफ्ट किया, तो दोस्तों ऐसा होता है कि मून पर आप प्लॉट खरीद सकते हैं, लेकिन खरीदने से क्या मतलब, गिफ्ट करने से क्या मतलब, ये सारी चीज़ें ऐसी होती है कि सिर्फ अपने आ, अपना जो व्यक्तित्व है उसे बताना, मतलब कि हमारा चांद पे भी घर है, तो भैया चांद पे घर सिर्फ टेलीस्कोप से ही देखा जा सकता है, तो आप उससे देख लीजिए, अपना जो प्लाट है उसे देखते रहें, इससे कोई मतलब नहीं है। एमपी जी के और किस तुषार बिल्लोरे जी, अगर हम एमपी gk की बात करें तो पुणेकर की बुकें अच्छी होती हैं, अरिहंत की बुकें अच्छी होती हैं। उसके बाद में अगर हम एमपी gk की बात करें तो एमपी gk के लिए आप mppsc की जो पब्लिक mppsc के लिए जो बुक इशू होती है, अगर एमपी को और डीपली पढ़ना है तो hindi ग्रंथ ग्रंथ एकेडमी की जो बुक होती है उन्हें आप पढ़ सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपको एमपी का अच्छा नॉलेज हो जाएगा।
तुषार बिल्लोरे जी, ये जो लाल कट्टा है इसे किरण पब्लिकेशन की एसएससी एसएससी की बुक के नाम से जाना जाता है। इसमें 500 5500 से 600 के समथिंग 600 सेटों के क्वेश्चन होते हैं। किरण पब्लिकेशन कहते हैं, नॉर्मली जो बच्चे हैं वो इसे लाल कट्टे के नाम से ही जानते हैं। तो गोविंद भूरिया जी गुड नाइट, बिल्कुल। सबिता जी बिल्कुल, इसका आंसर सी है, डी है, तो बिल्कुल। तो आई होप आपको चीज़ें पसंद आई होगी। चीज़ें पसंद आए तो भैया क्या करें कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, और जो नए हैं वो बेल आइकन को भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। और अगर चीज़ें अच्छी लगी, जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर कर जाएं। तो आशा है आपको ये चीज़ें अच्छी लगी होगी। सभी को शुभकामनाएं, गुड नाइट। पढ़ते रहिए, सिलेक्शन लेते रहिए। मिलते हैं कल ठीक नौ बजे। आशा है आप समय पर आएंगे। तो बिल्कुल गुड नाइट।